Hello everyone, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, अभी आज हम डिस्कस करेंगे 2021 के NET के जो क्वेश्चंस है, रिमेनिंग क्वेश्चंस, वो हम डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, हम लोग ऑलरेडी, हम लोगों ने ऑलरेडी 2021 के morning shift के क्वेश्चंस बहुत कुछ डिस्कस कर लिया। तो आज इस वीडियो में हम लोग बाकी क्वेश्चंस ख़त्म करेंगे। और आप लोग भी बोल रहे हो कि 2022 का चाहिए आप लोगों को, ठीक है। तो फिर आ, कल से मतलब नेक्स्ट वीडियो से हम स्टार्ट करेंगे 2022 वाला, ठीक है। चलो फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन है आ, कि health is a state of complete physical, mental and social wellbeing and not merely the absence of disease और इन्फॉर्मिटी। ये डेफिनेशन किसका है, ठीक है। यहाँ पे बोला गया कि हेल्थ से रिलेटेड डेफिनेशन दिया है। देखो, हेल्थ का meaning physical health, mental health सब कुछ हो सकता है ना, सोशल वेलबींग, ये सब कुछ हेल्थ का मीनिंग है। ऐसा नहीं है कि किसी के अंदर अगर डिजीज़ नहीं है तो फिर उसका हेल्थ बिल्कुल ठीक है, ऐसे हम नहीं कह सकते। हेल्थ बोलने से किसी भी पर्सन का physical health, mental health, social wellbeing सब कुछ मीन करते हैं। तो ये किसका डेफिनेशन है, ये है world health organisation W H O का, ठीक है। तो option number four is the correct option. यहाँ पे दिया है कि यहाँ पे कुछ स्टेटमेंट आपको दिया है जो जिसको आप ऑर्गेनाइज करोगे, मतलब सीक्वेंस में लगाओगे, और ये किसका स्टे, स्टेटमेंट है, ये एडवांस ऑर्गेनाइजर का स्टेटमेंट है, ठीक है। एडवांस ऑर्गेनाइजर किसने दिया था, ऑसवेल ने दिया था, हम लोगों ने पढ़ा था बहुत अच्छे से, ठीक है। ऑसवेल ने दिया था एडवांस ऑर्गेनाइजर। तो उन्होंने क्या बोला था कि कभी भी जब भी हम आ, क्लास में बच्चों को पढ़ाएंगे, ठीक है, उससे पहले हमें क्या करना चाहिए, एडवांस इन एडवांस हमें ये ऑर्गेनाइज करना चाहिए कि उस कंसेप्ट से रिलेटेड क्या क्या नॉलेज बच्चों के पास है, ठीक है। वो होता है एडवांस ऑर्गेनाइजर। तो चलो फिर देखते हैं कौन सा हो सकता है आंसर। तो पहले हम क्या करेंगे, पहले हम एडवांस ऑर्गेनाइजर को प्रिपेयर करेंगे, मतलब जो भी आप पढ़ाने जा रहे हो उससे रिलेटेड प्रीवियस नॉलेज बच्चों के पास क्या क्या है वो आप इन एडवांस ऑर्गेनाइज कर लोगे, ठीक है। उसके बाद आप क्या करोगे, उसके हिसाब से मटेरियल को प्रेजेंट करोगे, ठीक है। लर्निंग टास्क या मटेरियल को प्रेजेंट करोगे, उनके कॉग्निटिव कॉग्निटिव जो डोमेन है उसको स्ट्रॉन्ग किया जाएगा, ठीक है। उनको समझ में आ रहा है कि नहीं, वो, वो उसको स्ट्रॉन्ग किया जाएगा जो भी आप देना चाहते हो उसको, ठीक है। एंड उसके बाद स्टूडेंट का जो भी प्रॉब्लम है आपका पढ़ा के ख़त्म हो गया, फिर उन लोगों का जो भी प्रॉब्लम है वो उसका क्लैरिफिकेशन दिया जाएगा, ठीक है। तो ये है sequence, option number three is the correct option. Next ये क्वेश्चन थोड़ा सा ब्लर है, इसमें दिया है कि इनमें से कौन सा मूक के प्लेटफॉर्म नहीं है। तो मूक आप लोगों को पता है मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज, तो कौन कौन सा प्लेटफॉर्म यूज़ करके हम मूक दे सकते हैं। तो ये जो ब्लैक बोर्ड है ना, ये ब्लैक बोर्ड ये क्लासरूम में जो यूज़ किया जाता है वो वाला ब्लैक बोर्ड नहीं है, ठीक है। ब्लैक बोर्ड बोल के मूक का भी एक प्लेटफॉर्म होता है, ठीक है। तो ब्लैक बोर्ड एक प्लेटफॉर्म है, तो ये मूक इसके ज़रिए भी मूक दिया जाता है। ई डी एक्स भी एक प्लेटफॉर्म है, स्वयं भी एक प्लेटफॉर्म है, आप लोगों को पता है। लेकिन स्वयं प्रभा क्या है, स्वयं प्रभा है जिसमें thirty four D T H channel होते हैं, ठीक है। तो ये टीवी चैनल है, तो इसीलिए लास्ट वाला नहीं है।
तो option number four is the correct option. Next है ये आइडियलिज्म, रियलिज्म, नेचुरलिज्म, प्रैग्मेटिज्म। तो ये कंसेप्ट भी आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर होगा। तो आप लोग लगा लो आइडियलिज्म ज़्यादातर किसको मानते हैं, स्पिरिचुअलिज्म को मानते हैं, है ना। तो ए के साथ थ्री, ए के साथ थ्री वाला दो ऑप्शन है, तो आप बी को भी दे सकते हो, सी को भी देख सकते हो। सी नेचुरलिज्म के साथ फोर वाला होगा, तो आपका ऑप्शन आ गया ए के साथ थ्री, सी के साथ four, that means option number four is the correct option. Next हम देखते हैं following are the steps of curriculum change. Curriculum change के कुछ स्टेप्स दिया है जिसको हमें सीक्वेंस में लगाने हैं, ठीक है। मतलब करिकुलम जब भी हम चेंज करना चाहते हैं तो कैसे कैसे हम लोग प्रोसीड करेंगे। तो पहले हम क्या करेंगे, पहले हम प्रेजेंट सिचुएशन को एनालाइज करेंगे, क्योंकि जब भी कोई चेंज लाना होता है तो हम सिचुएशन के बेसिस पे लाएंगे। अगर चेंज की रिक्वायरमेंट है तभी चेंज लाया जाएगा, ठीक है। तो पहले हम करंट जो टीचिंग प्रैक्टिसेस है, लर्निंग गोल्स है, उनको एनालाइज किया जाएगा। अगर उनमें कुछ कमियां होगी तभी करिकुलम चेंज किया जाएगा, है ना। तो पहले होगा ई, तो पहले ई से स्टार्ट होने वाला एक ही स्टेटमेंट, एक ही ऑप्शन था, वो है ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है। तो पहले हम इसी तरीके से आपका आंसर आ ही गया, फिर भी हम देख लो, पहले हम एनालाइज करेंगे, उसके हिसाब से री एग्जामिन किया जाएगा कि जो गोल है उसके हिसाब से कोर्स डिज़ाइन किया गया है कि नहीं, वो री एग्जामिन किया जाएगा, उसके हिसाब से डाटा कलेक्ट किया जाएगा, ठीक है, उससे रिलेटेड डाटा कलेक्ट किया जाएगा। फिर मेजर इश्यूज, डाटा जब हम कलेक्ट करेंगे फिर मेजर इश्यूज हमें दिखाई देगा, ठीक है, क्या क्या प्रॉब्लम है वो हमें दिखाई देगा, उसी हिसाब से फॉर्मुलेट किया जाएगा न्यू मॉडल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है books, cinema, television, radio, newspaper, computers, ये सब कुछ क्या है? तो ये सब कुछ इंस्ट्रक्शनल मीडिया है, ठीक है। इन सब का यूज़ करके इंस्ट्रक्शन दिया जा सकता है, तो इसीलिए ये सब कुछ इंस्ट्रक्शनल मीडिया में आते हैं। तो हम लोगों ने बहुत अच्छे से इंस्ट्रक्शनल मीडिया पढ़ा था यूनिट फाइव में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the courses hosted in Swayam. Swayam में क्या क्या हमें मिलता है? वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं, सेल्फ असेसमेंट के लिए टेस्ट मिलता है, ठीक है। उसके बाद रीडिंग मटेरियल भी मिल जाते हैं और डिस्कशन फोरम भी होते हैं, लेकिन ऑफलाइन नहीं होते हैं, ऑनलाइन डिस्कशन फोरम होते हैं, ठीक है। इसीलिए डी वाला नहीं होगा और क्रेडिट ट्रांसफर तो होता नहीं है। तो A B and E, that means option number two is the correct option. Next हम लोग देखते हैं the objective of induction training. Induction training से रिलेटेड क्वेश्चन बहुत आते हैं आजकल। इंडक्शन ट्रेनिंग का मीनिंग क्या है? देखो, इंडक्शन ट्रेनिंग का मीनिंग है जब भी हम लोग किसी भी तरीके का न्यू जॉब में ज्वाइनिंग करते हैं, ठीक है, न्यू जॉब ज्वाइन कर लेते हैं। मानो कि आज आपने कोई जॉब ज्वाइन किया तो फिर कल से कुछ दिन, मानो कि फाइव डेज़ या सेवन डेज़ तक आपको कुछ ट्रेनिंग दिया जाएगा। वो ट्रेनिंग किससे रिलेटेड होगा? आपके जॉब से रिलेटेड होगा। जिस जॉब में आपने ज्वाइन किया उसमें आपका ड्यूटी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या क्या है, ठीक है, और जिस ऑर्गेनाइजेशन में आपने ज्वाइन किया उस ऑर्गेनाइजेशन, वो ऑर्गेनाइजेशन किस टाइप के पॉलिसीज़ को आ, मतलब किस टाइप के पॉलिसीज़ को वो लोग फॉलो करते हैं, ठीक है, वो सब कुछ आपको सिखाया जाएगा ताकि आपको अपने ड्यूटी रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में अच्छे से पता हो एंड आपको क्या क्या रूल रेगुलेशन फॉलो करना है वो सब कुछ आपको अच्छे से पता हो, ये सब कुछ सिखाया जाता है, ठीक है। ये स्किल डेवलपमेंट के लिए या फिर आपका एटीट्यूड डेवलपमेंट इन सब के लिए नहीं होता है, ठीक है। तो इंडक्शन तो इसी हिसाब से हम लोग का आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर टू, ठीक है। तो आपको क्या क्या सिखाया जाएगा कि आपका ड्यूटी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या है, क्या क्या रूल रेगुलेशन पॉलिसीज़ आपको मतलब फॉलो करना है और उसके साथ साथ क्या क्या फैसिलिटीज़ है उस पर्टिकुलर इंस्टीट्यूशन में, वो सब कुछ आपको आ, बोला जाएगा, ठीक है। Then presentation slide, जो हम स्लाइड प्रेजेंट करते हैं, स्लाइड प्रेजेंट करेंगे तो बच्चे देखेंगे, है ना, तो मतलब विजुअलाइज कर सकते हैं स्लाइड को, तो इसीलिए वो किस टाइप के एड में आते हैं, है तो वो टीचिंग एड, लेकिन वो किस टाइप के एड में आते हैं, पर्टिकुलर वो विजुअल एड में आते हैं, ठीक है। Option number four is the correct option. Next question, ये बहुत इजी क्वेश्चन है, कौन सा कमीशन या कमेटी किसने दिया था, कौन सा कमीशन किसने दिया था, तो यूनिवर्सिटी Education कमीशन किसने दिया है, ये दिया है राधा कृष्णन ने, ठीक है। नेशनल नॉलेज कमीशन दिया है सैम पिट्रोडा, सैम पिट्रोडा, तो आप लोग देख लो इस हिसाब से आ जाएगा। Education कमीशन मतलब कोठारी Education कमीशन, तो ये डी एस कोठारी का है। सेकेंडरी Education कमीशन है मुदालियर का। चलो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे दो स्टेटमेंट दिया है। फर्स्ट स्टेटमेंट में पूछा गया है कि, बोला गया है कि aim of education in ancient India, पुराने टाइम में Education के एम क्या था। Education का एम सिर्फ ये नहीं था कि नॉलेज एक्वायर करना है, ठीक है, ये नहीं था। हमें पता है पुराने इंडिया में, इंडिया के हिसाब से Education का मेन एम था realization of self, self realization was the main aim of education in ancient India, ठीक है। तो ये बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। सेकंड में बोला गया कि Education का जो एम है वो क्या होना चाहिए, कॉग्निटिव डेवलपमेंट, लेकिन सिर्फ कॉग्निटिव डेवलपमेंट ही एम ऑफ Education नहीं होना चाहिए। ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के हिसाब से कॉग्निटिव, अफेक्टिव, साइकोमोटर डोमेन, हर एक डोमेन का डेवलपमेंट हम Education डेवलप करना Education का एम होना चाहिए, ठीक है। तो इसीलिए सेकंड वाला स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, लेकिन statement number one is the correct statement. Next हम देखते हैं, देखो पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस ज़्यादातर, ज़्यादातर किस टाइप के करिकुलम में देखा जाता है, तो स्कूल करिकुलम में ज़्यादातर पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस देखा जाता है, ठीक है। एग्जिस्टेंशियलिज्म का ये बहुत ही ईजी है आ, कि कौन सा प्राइमरी बिलीफ है एग्जिस्टेंशियलिज्म का, कि एग्जिस्टेंस प्रीसीड्स एसेंस। प्रीसीड का मीनिंग क्या होता है, पहले होना, मतलब एग्जिस्टेंशियलिज्म का ये मानना है कि एग्जिस्टेंस पहले होते हैं फिर एसेंस, मतलब पहले हम लोग आएंगे उसके बाद ही बाकी सब कुछ होगा, ठीक है। पहले से ही कोई वैल्यू या गॉड ये सब कुछ पहले से एग्जिस्ट नहीं करते, पहले लोग आएंगे उसके बाद बाकी सब कुछ होगा। अच्छा, ये क्वेश्चन लास्ट वीडियो में हो गया था। चलो फिर होप कि ऑलमोस्ट हम लोगों ने सब कुछ कवर कर लिया 2021 के जो morning shift के क्वेश्चंस थे। एंड uh, उसके साथ आरसी, आप लोगों को पता है कि हर बार सेकंड uh, पेपर में दो आरसी आते हैं। आरसी मतलब रीडिंग कंप्रीहेंशन का दो क्वेश्चन, दो क्वेश्चन मतलब पैराग्राफ आते हैं, फिर उस पैराग्राफ से रिलेटेड फाइव क्वेश्चन आएंगे, फिर और एक पैराग्राफ आते हैं उससे रिलेटेड भी फाइव क्वेश्चन, मतलब टोटल ये टेन क्वेश्चन हम लोगों ने वीडियो में डिस्कस नहीं किया, आप लोग वो देख लेना। रीडिंग कंप्रीहेंशन जैसे फर्स्ट पेपर में करते हो उसी टाइप से आपको करना है, ठीक है। बाकी क्वेश्चन ऑलमोस्ट हम लोगों ने कवर कर लिया। चलो फिर मिलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम डिस्कस करेंगे 2022 के जो क्वेश्चन पेपर है वो हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर करना अपने फ्रेंड लोगों के साथ, सब्सक्राइब करके रख देना चैनल को, ठीक है। मिलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you everyone.